Hello guys, welcome back to PC Wale YouTube channel and आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस monitor के बारे में जो कि है MSI का G273Q और ये monitor जो है वो आता है 1440p रेजोल्यूशन के साथ, यानी कि 2K विद 165 हर्ट्ज और IPS पैनल। और MSI क्लेम करता है इसको 1 मिली सेकंड का रिस्पॉन्स टाइम। तो ये monitor कैसा है, क्या आपको लेना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे गेमर्स जो हैं, जो बजट गेमर्स हैं या मिड रेंज गेमर्स हैं, आजकल का जो मिड रेंज हार्डवेयर है वो काफ़ी इनफ है। इवन अगर तुम 50 या फिर एक 60 सीरीज का भी ग्राफिक्स कार्ड लेते हो, लाइक फ्यूचर में मे बी 3050 ऐसा कोई कार्ड है, या अगर तुम 3060 ऐसा कोई कार्ड लेते हो या उसके ऊपर का कार्ड लेते हो, तो आपके लिए ये monitor है ये बहुत ही ज़्यादा ऑसम रहने वाला है। बिकॉज 2K एक ऐसा रेजोल्यूशन है जो ना तो 4K जितना हाई एंड है, ना कि 1080p जितना लो एंड है ना। एक मिड में जो है ये पड़ता है, व्यूइंग के लिए बहुत ही क्रिस्प होता है, है ना। आपको यहाँ पे अच्छे अच्छे ऑप्शन मिल जाते हैं लाइक 165 हर्ट्ज, 144 हर्ट्ज एट अफोर्डेबल प्राइस, है ना। 4K पे अगर आप जाओगे 165 हर्ट्ज, 144 हर्ट्ज, 100 हर्ट्ज भी अगर 4K में अगर आप जाओगे तो आपको अच्छे पैनल एक्सपेंसिव मिलते हैं। तो ये काफ़ी एक स्वीट स्पॉट बन जाता है गेमर्स के लिए, एक बहुत अच्छा ऑप्शन बन जाता है ये, इवन कंटेंट क्रिएशंस के लिए, इवन जो मूवी वॉचर्स हैं, जो नेटफ्लिक्स आप एंजॉय करना चाहते हो, amazon प्राइम पे कोई शो एंजॉय करना चाहते हो, तो बहुत सारी चीजें हैं जो आप इसमें मजे कर सकते हो। 2K एक बहुत ही स्वीट स्पॉट रेजोल्यूशन है, है ना। तो ये monitor क्या आपको लेना चाहिए, इस monitor के क्या फीचर्स हैं, तो स्पेसिफिकेशन की मैं बात कर लेता हूँ। 2K 165 hertz, IPS panel and MSI यहाँ पे क्लेम करता है 1 millisecond grey to grey response time. Now अब ये जो monitor है ये जी सिंक कंपैटिबल है, यानी कि अगर आप AMD का ग्राफिक कार्ड यूज करते हो तो, तो चलो एडेप्टिव सिंक इसमें सपोर्टेड है ही है, आप मजे ले सकते हो, आपको आपके जो है फ्रेम टीयरिंग वगैरह जो है वो देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन अगर आप एनवीडिया का ग्राफिक कार्ड यूज करते हो तो भी ये जो है वो जी सिंक कंपैटिबल है, तो आपको कोई फ्रेम टीयरिंग देखने को नहीं मिलेगी, आपका गेम प्ले जो है वो स्मूथ होने वाला है और आप मजे ले पाओगे। तो ये काइंड ऑफ इस, इसमें एक प्लस पॉइंट है। इससे जो लोअर टीयर के जो जितने भी मॉनिटर्स आते हैं, कईयों के अंदर आपको जी सिंक कंपैटिबिलिटी देखने को मिल जाएगी, लेकिन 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 उसमें आपको जो है वो एक सर्टिफिकेशन नहीं मिलेगा जी सिंक कंपैटिबल का। आप मैनुअली जाके खुद से जी सिंक ऑन कर सकते हो उनके अंदर, ठीक है, by Nvidia control panel, but एक जो ब्रांड की तरफ से एक कंपैटिबिलिटी मिलती है वो आपको देखने को नहीं मिलेगी, तो वो इसके अंदर आपको जो है वो देखने को मिल जाएगी। बाकी इसका जो मेन फीचर है वो है आईपीएस पैनल, ठीक है, ये आईपीएस पैनल है और 165 हर्ट्ज का है। मेरे पास जो मेरा पुराना monitor पड़ा हुआ है, जो कि तुमको यहाँ पे लैंडस्केप मोड में, नॉर्मल मोड में दिख भी रहा होगा आधा, ये है एक वीए पैनल और 144 हर्ट्ज 32 इंच, ये भी 1440p है, ठीक है। तो अगर रेजोल्यूशन के मामले में दोनों जो है वो सेम है, रिफ्रेश रेट के मामले में MSI का जो है 165 हर्ट्ज है, ये नॉर्मल 144 हर्ट्ज है, but in day to day usage आपको 165 हर्ट्ज और 144 हर्ट्ज में फर्क नहीं पता चलने वाला, बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा, तो वो इतना कुछ मैटर नहीं करता। मैटर करता है कलर रिप्रोडक्शन, बिकॉज ये वाला वीए पैनल है और वो वाला जो है वो आईपीएस पैनल है। तो यस, यहाँ पे जो है वो आपको कलर काफी अच्छे देखने को मिलते हैं। S R G B colour gamut की मैं बात करूँ तो काफी अच्छा है MSI का, एटलीस्ट जो प्री कैलिब्रेटेड है वो काफी अच्छा है। तो अगर आप इसे फोटो एडिटिंग के लिए यूज करते हो, वीडियो एडिटिंग के लिए यूज करते हो, कुछ भी करते हो, आप कर सकते हो। ऑल्दो ऑल्दो इसके अंदर कोई एक dedicated S R G B mode नहीं है, तो काइंड ऑफ आपको कई सिनेरियोज में जो है वो आ, कलर जो है वो ओवर सैचुरेटेड दिख सकते हैं, जो कि कई लोगों को पसंद आता है। कई लोगों को वो जो ओवर सैचुरेटेड वाला लुक होता है, जो कि आजकल स्मार्टफोन कैमराज भी जो है वो प्रोवाइड कर रहे हैं, आ, उनका जो नॉर्मल तुम कैमरा मोड से फोटो लोगे वो कुछ ज़्यादा ही सैचुरेटेड होती है, उनको नॉर्मल जो कलर प्रोफाइल है उसमें वो लोग नहीं क्लिक करते हैं। तो काइंड ऑफ कई लोगों को वो लुक पसंद भी आता है, बट अगर तुम एक न्यूट्रल पर्सपेक्टिव से देखो तो यहाँ पे कोई एक S R G B mode dedicated नहीं दे रखा है एमएसआई ने। बाकी अगेन 27 इंचेस का है और 1440p रेजोल्यूशन है, तो काफी क्रिस्प आपको इमेज देखने को मिलती है। तो इवन अगर आप बहुत क्लोज बैठते हो monitor के तो भी आपको ऐसा कुछ नहीं होने वाला है कि आपको पिक्सल्स में जो है वो डिफरेंशिएशन आप कर पाओगे कि आपको इमेज पिक्सलेटेड दिखेगी, तो वो आपके साथ नहीं होने वाला। बात करें अगर इसके refresh rate and response time की, तो 165 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट तो है, लेकिन अगर रिस्पॉन्स टाइम की हम यहाँ पे बात करें तो एमएसआई आपको जो ऑन स्क्रीन डिस्प्ले है या फिर जो भी सेटिंग्स मेन्यू है उसके अंदर तीन रिस्पॉन्स टाइम की जो है वो सेटिंग्स देता है, जिसके अंदर मैं जो है नॉर्मल फास्ट मोड जो है वो यूज कर रहा हूँ। नॉर्मल मोड भी आप बेस पे यूज कर सकते हो, लेकिन अगर आपको ऑप्टिमल चाहिए तो मैं आपको मैं यहाँ पे जो है फास्ट मोड रिकमेंड करूंगा, बिकॉज मेरे पास कोई ऐसे प्रोफेशनल टूल्स नहीं है जिनसे मैं इसके रिस्पॉन्स टाइम को एग्जैक्ट मेजर कर पाऊँ। जितना मैंने यूज किया यूजेबिलिटी के बेस पे मैं बता रहा हूँ, फास्ट मोड में जो है वो आपको परफेक्ट मोशन ब्लर तो मैं बोलूँगा कुछ हद तक आपको देखने को मिलेगा और एक अच्छा एक्सपीरियंस जो है वो आपको देखने को मिलेगा। अगर आप फास्टेस्ट जो भी सबसे ऊपर वाली सेटिंग है, सबसे फास्ट सेटिंग है उस पर जाओगे तो एमएसआई का वो जो theoretically one millisecond grey to grey response time वाला मार्क है वो आप जरूर क्लेम कर लोगे, बट वहां पे कहीं कई जगह पे आपको जो है वो इमेजेस उतनी अच्छी नहीं दिखने वाली एंड गेमिंग में आपको ओवरऑल अच्छा एक्सपीरियंस नहीं मिलने वाला उसमें, एटलीस्ट मेरे हिसाब से, ठीक है, जो मैंने एक्सपीरियंस किया। So for better experience fast mode जो है वो बढ़िया है और उसमें कोई दिक्कत नहीं है, उसके साथ यूज कर सकते हो। बाकी MSI MPRT नाम से बैकलाइट स्ट्रोबिंग का ऑप्शन देता है, लेकिन अगर आप बैकलाइट स्ट्रोबिंग ऑन करोगे तो आप एडेप्टिव सिंक लूज कर दोगे, वो फंक्शनैलिटी आप लूज कर दोगे। साथ ही साथ आई थिंक आपकी ब्राइटनेस में भी जो इससे थोड़ा काफी असर पड़ता है। अगेन मैं इसके अंदर जो है वो कस्टम अपनी खुद की सेटिंग्स यूज कर रहा हूँ कलर परफॉर्मेंस के लिए। मैंने इसको खुद से अपने हिसाब से कलर कैलिब्रेट किया हुआ है ताकि ये मेरे हिसाब से monitor जो है वो मेरी विजुअल प्लेजर मुझे दे, ठीक है, अपने हिसाब से मैंने इसको कस्टम ट्यून किया हुआ है। बाकी आईपीएस पैनल के अंदर लोगों को जो है वो कंप्लेन रहती है कि बैकलाइट ब्लीडिंग बहुत होती है, बैकलाइट ब्लीडिंग बहुत होती है, तो इस monitor में जो है वो ऐसा मुझे कुछ देखने को नहीं मिला। ऑल्दो हर monitor के अंदर, हर आईपीएस monitor के अंदर आपको कुछ अमाउंट ऑफ बैकलाइट ब्लीडिंग देखने को मिलेगी मिलेगी। वो काइंड ऑफ उसका मतलब मैं बोलूंगा धर्म बन चुका है आईपीएस टेक्नोलॉजी का कि आपको कुछ अमाउंट में तो जो है वो देखने को मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन वो डिपेंड करता है कि कितना अमाउंट में। तो मैं यहाँ पे बोलूंगा कि आपको जो है वो वो बैकलाइट जो ब्लीड होती हुई दिखती है वो आपको उतनी देखने को नहीं मिलेगी, उतनी क्या मतलब मैं बोलूंगा ना के बराबर ही तुम्हें देखने को मिलेगी। तो मेरे पास जो यूनिट आया था उसके अंदर जो है वो मुझे सिर्फ एक साइड से ही ज्यादा देखने को मिला था और एक साइड में मैं बोलूंगा सिर्फ एक कॉर्नर में, तो काइंड ऑफ मैं बोलूंगा वेल बैलेंस्ड है, ऐसा कुछ नहीं है। अगर तुम्हें वो डे टू डे अगर तुम टास्क देखते हो, तुम अगर मूवी भी देखते हो ना, तो मूवी के नीचे या फिर कोई यूट्यूब वीडियो में अगर तुम देखते हो तो ऊपर और नीचे जो ब्लैक बार्स आते हैं, अगर तुम्हें मेरी वीडियो में भी ब्लैक बार्स दिख रहे होंगे तो ठीक है, पतले पतले ब्लैक बार्स, अगर तुम्हारा फोन में देख रहे हो और फोन 18 बाय 9 एस्पेक्ट रेशियो या 19 बाय 9 इस टाइप के एस्पेक्ट रेशियो का है तब तो तुम्हें नहीं दिख रहे होंगे, लेकिन अगर तुम किसी 16 बाय 9 एस्पेक्ट रेशियो के डिवाइस में इसको देख रहे हो और तुम्हें नीचे पे ब्लैक बार्स दिख रहे हैं, तो अगर तुम इस टाइप का कंटेंट भी देखते हो तो उसके अंदर भी तुम्हें वो जो बैकलाइट ब्लीडिंग है वो देखने को नहीं मिलने वाली। मैं काफी मूवीज वगैरह देखता हूँ, शोज वगैरह देखता हूँ, तो मुझे पता है, एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। बाकी कलर परफॉर्मेंस काफी अच्छा है एंटरटेनमेंट के लिए, गेमिंग के लिए। और फीचर्स की बात करोगे तो फीचर्स में देखो यहाँ पे एमएसआई ने तुम्हें जो भी इनकी सेटिंग्स है उसके अंदर फेक क्रॉसहेयर्स, अगर तुम्हें स्नाइपिंग वाइपिंग करनी है, ठीक है, तो वो आप कर सकते हो, वो दिए हुए हैं। इसके, इसके अंदर तुम्हें अपने कलर वगैरह, ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट जो बेसिक सेटिंग्स रहती हैं वो तो दे ही रखी हैं, साथ में कुछ टाइमर्स वगैरह एंड एडिशनल जो फीचर्स होते हैं लाइक रीडिंग मोड हो गया, तुम्हारा गेमर मोड हो गया, एफपीएस मोड हो गया, जहाँ पे तुम्हारे जो ब्लैक लेवल्स है उनको काफी उठा दिया जाता है ताकि तुम शेडोज में या कोई अंधेरी वाली जगह है वहाँ पे भी पिक कर पाओ एनिमीज को। तो उसके लिए जो है वो जितने भी गेमरी फीचर्स है वो भी जो है वो एमएसआई ने यहाँ पे दे रखे हैं, तो उसमें आपको कोई कमी नहीं होने वाली। बाकी कंट्रोल करने के लिए इन फीचर्स को एमएसआई ने यहाँ पे जॉयस्टिक यूज करी हुई है एक साइड में, और जॉयस्टिक भी अच्छी खासी है, ठीक है, तुम आराम से यूज कर सकते हो। कोई अलग से बटन नहीं दे रखे हैं डेडिकेटेड बटन, बिकॉज वो बहुत अनोइंग होते हैं यूज करने के लिए। एंड जब इतना पीछे आई गए हैं monitor के, तो पीछे की तरफ पे आपको जो कनेक्टिविटी देखने को मिलती है वो मिलते हैं आपको दो H D M I ports and one display port. और अगर आप डिस्प्ले पोर्ट यूज करोगे तो आप जो है वो 165 हर्ट्ज का यूज तभी कर पाओगे जब आप डिस्प्ले पोर्ट यूज करोगे, तो वो काइंड ऑफ आपको यूज करना पड़ेगा, जो कि मैं यूज कर रहा हूँ डिस्प्ले पोर्ट। एंड आपको जो है वो monitor के पीछे कोई फंकी शंकी अजीब सी आरजीबी देखने को नहीं मिलता, सिंपल सा एमएसआई का लोगो एंड बहुत ही बेसिक सा प्लास्टिक का पैनल है, कोई खतरनाक सा डिजाइन नहीं है, मिनिमल है, अच्छा है। और माउंट की मैं बात करूं पीछे की तरफ ही रहते हुए, तो भाई देखो माउंट इसके अंदर तुम्हें नॉर्मल सा वेसा माउंट देखने को मिल जाता है। स्टैंड जो है वो मैं इसका यूज नहीं कर रहा हूँ, ऑल्दो जब स्टैंड इसके साथ आया था मेटल का है, हैवी है, रगेड है और वी शेप का है, वी शेप का, ठीक है। तो नॉर्मल वी शेप का स्टैंड है। मैं काइंड ऑफ वेसा माउंट में पोर्ट्रेट मोड में इसको यूज कर रहा हूँ, तो मैंने उसको यूज नहीं करा। बट स्टैंड के अंदर भी तुमको जो भी बेसिक स्विवल, टिल्ट और जो भी एडजस्टमेंट्स है वो बेसिक एडजस्टमेंट देखने को मिल जाती हैं, जो कि तुम्हें एक monitor से चाहिए ही होंगी। मैं वेसा माउंट में यूज कर रहा हूँ, नॉर्मल है वेसा माउंट लगाना, चार स्क्रूज है बेसिक, चार कोनों पे, सिंपल, वेरी सिंपल, कोई कॉम्प्लिकेटेड चीज नहीं है, आराम से लगाओ, मजे मारो। अब अगर बात कर लें इसकी प्राइसिंग की, तो क्योंकि इतने सारे फीचर्स दे रहा है, वन सिक्सटी फाइव हर्ट्ज, कलर्स भी अच्छे खासे हैं और स्क्रीन साइज और रेजोल्यूशन भी अच्छा खासा है। जहाँ पे बाकी monitors तुम्हें वन फोर्टी फोर हर्ट्ज दे रहे हैं या वन सिक्सटी फाइव हर्ट्ज दे रहा है, तो काइंड ऑफ तुम्हें एक वो नंबर वाला जो गेम है वहाँ पे तुम हमेशा टॉप पे रहोगे। तो वो सब फीचर्स तुम्हें ये किस प्राइस पे दे रहा है, तो जहां तक मैंने इसकी प्राइस देखी है, इसकी प्राइस जो है वो रेंज करती है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड के आसपास में, मतलब इसी के अराउंड अराउंड तुमको देखने को मिलेगी, ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी एट फ्लक्चुएट होती है डिपेंडिंग ऑन सेल चल रही है, क्या चल रहा है, लेकिन तुम्हें हमेशा ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तो ऊपर का ही देखने को मिलेगा। और उस प्राइस पे आईपीएस पैनल अगर मैं 1440p में बात करूं तो तुम्हें ज़्यादा देखने को नहीं मिलते हैं। यहाँ पे तुम्हें सिर्फ इसका एक कंपटीशन है जो कि है एलजी का twenty seven G L eight fifty, ठीक है, twenty seven G L eight fifty या twenty seven G N eight fifty, I am not sure about the name, तो नाम में थोड़ा सा हो सकता है बिकॉज तुम्हें पता है monitor नेम कितने टेरिबल होते हैं, तो नाम में जी एल है जी एन है, I am not sure, but एक आता है जो कि इसका टफ कंपटीशन है, और वो भी जो monitor है वो थर्टी थाउजेंड के आसपास ही देखने को मिलता है। वो थोड़ा सा इससे एक्सपेंसिव है बिकॉज वो एल जी का नैनो आईपीएस पैनल यूज करता है, तो वो इससे थोड़ा सा और एक्सपेंसिव बिकता है। अगर ये monitor आपको जो है वो सत्ताईस हज़ार के आसपास मिल जाए या इससे कम में मिल जाए, है ना, और दूसरा वाला जो मैंने आपको बताया एल जी का, अगर वो एक्सपेंसिव मिलता है, ये सस्ता मिलता है आपको, तो आप जो है वो इसकी तरफ जा सकते हो। देन ये एक काफ़ी अच्छा एक ऑप्शन बन जाता है गेमर्स के लिए कि भाई तुम्हें जो है वो सारे फीचर्स मिल रहे हैं, अच्छे खासे कलर रिप्रोडक्शन है, अच्छा खासा मोशन परफॉर्मेंस है, तो देन मैं इसको रिकमेंड करूंगा। वरना एज आई सेड कि देखते रहना सेल में कौन सा monitor तुम्हें सस्ता देखने को मिलता है। बाकी डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक होगा, अगर तुम चेकआउट करना चाहते हो एक बार चेकआउट कर सकते हो, है ना। आजकल तो मैंने कई कई बार सेल में इसको बहुत नीचे भी आते हुए देखा है प्राइस में, तो अगर तुम्हें ये काफ़ी सिग्निफिकेंटली नीचे मिलता है प्राइस में, देन ये काफ़ी अच्छा monitor है। ऊपर से क्योंकि प्राइस के हिसाब से काफ़ी अच्छा है तो आउट ऑफ स्टॉक भी रहता है काफ़ी, तो ध्यान रखना कि जब भी स्टॉक में आए तो उठा लेना, तो अवेलेबिलिटी थोड़ा देख लेना। बाकी सारे एसेंशियल लिंक्स डिस्क्रिप्शन में होंगे। उम्मीद है तुमको वीडियो पसंद आएगी, तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना भूले। धन्यवाद, बाय, टेक केयर गाइस।